Hello everyone, welcome to my YouTube channel AH Helpline. कैसे हैं आप लोग? ये वीडियो आप सभी स्टूडेंट के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, खासकर वो सभी स्टूडेंट जो बीएससी प्रोग्राम से बिलोंग करते हैं, Old Syllabus के स्टूडेंट हैं, उनके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि उनके एग्जाम के पैटर्न में एक बहुत बड़ा चेंज किया गया है और ये बहुत अच्छा खबर है उन सभी स्टूडेंट के लिए। क्या चेंज किया गया है ध्यान से समझना। देखो, इससे पहले आप लोग को याद होगा कि जितने भी बीएससी और BSc जी प्रोग्राम के स्टूडेंट हैं, bachelor of science, new syllabus और Old Syllabus, उनके लिए Practical का ये डिसीजन लिया गया था कि उनका Regular मोड में, Face to Face मोड में Practical कंडक्ट करवाया जाएगा, उनको स्टडी सेंटर विजिट करना होगा, Regular क्लासेस करने होंगे और उसके बाद से उनका एग्जाम कंडक्ट करवाया जाएगा। इसको लेकर डिफरेंट रीजनल सेंटर की तरफ से ऑलरेडी नोटिफिकेशन रिलीज कर दिए गए थे, रजिस्ट्रेशन स्टार्ट कर दिया गया था, लेकिन काफी स्टूडेंट ने इस चीज को लेकर यूनिवर्सिटी को बोला कि ये, अ, आई मीन गलत है। क्यों गलत है? क्योंकि, अ, कोविड की वजह से बहुत सारे स्टूडेंट का आई मीन तीन चार Practical पेंडिंग रह गया था। अब एक Practical सेवन डेज के अंदर में कंडक्ट करवाया जाता है। अगर मान लो कोई स्टूडेंट का चार या पांच Practical बाकी बचा हुआ है तो उनको कम से कम फोर्टी डेज लगातार क्लासेस करने होंगे, तब जाके उनका Practical खत्म होगा। और ये लिटरली पॉसिबल नहीं था बहुत सारे स्टूडेंट के लिए। इन सभी सिचुएशन को देखते हुए BSc Old Syllabus के स्टूडेंट का फिर से जो अभी लास्ट दो सेशन से Practical कंडक्ट करवाया जा रहा था Written मोड में, वो फिर से कंडक्ट करवाने का फैसला किया गया है। और इसको लेकर IGNOU ने डिटेल नोटिफिकेशन अभी कुछ देर पहले ऑफिशियल वेबसाइट पर रिलीज किया है, जिसमें बताया गया है कि जो Old Syllabus के स्टूडेंट है जिनका Practical आई मीन अभी कुछ दिन पहले जो नोटिफिकेशन आया था कि Face to Face मोड में होने वाला है, वो अब Written मोड में कंडक्ट करवाया जाएगा। फिर से सुन लीजिएगा, जो आप लोग को नोटिफिकेशन के जरिए बताया गया था, ऑलरेडी बहुत सारे रीजनल सेंटर की तरफ से नोटिफिकेशन रिलीज कर दिया गया था। यहाँ पे देखो, कोलकाता रीजनल सेंटर की तरफ से, अ, जम्मू रीजनल सेंटर की तरफ से पूरा शेड्यूल रिलीज कर दिया गया था कि उनका जो एग्जाम होगा वो होगा Face to Face मोड में। यहाँ पे पूरा डेट भी बता दिया गया था, लेकिन अभी उसको चेंज कर दिया गया है और बोला गया है कि आपका Practical अठारह मई, उन्नीस मई और बीस मई को कंडक्ट करवाया जाएगा Written मोड में। यह शेड्यूल जारी कर दिया गया है, आप लोग की स्क्रीन के ऊपर नजर आ रहा है, इसका लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दे दिया है। कौन कौन सा Practical है? L A C four L दस बजे से ग्यारह बजे तक होगा अठारह मई को, L A C eight L ग्यारह पंद्रह से बारह पंद्रह के बीच में होगा, L A C eleven L उसी तरीके से फिजिक्स का जो Practical है वो, केमिस्ट्री का जो Practical है वो, और ए सी एल जो Practical है वो, ठीक है। तो ये सभी Practical को अब ऑफलाइन सॉरी Written मोड में लेने का डिसीजन लिया गया, जो लास्ट दो सेशन से हो रहा था। तो ये आप लोगों के लिए जो भी स्टूडेंट BSc Old Syllabus से बिलोंग करते हैं बहुत अच्छा खबर है क्योंकि आपका जो 40-45 दिन लग रहा था वो उससे आपको निजात मिल गया। अब तीन दिन के अंदर आपका Practical खत्म हो जाएगा और आप लोग अपना ग्रेजुएशन कंप्लीट कर पाओगे, ठीक है ना। तो जिस तरीके से लास्ट दो सेशन में कंडक्ट करवाया गया था कि आपको बस जो डेट है उस डेट में जाना है, Written Mode में एग्जाम कंडक्ट करवाए जाएंगे, ऑब्जेक्टिव टाइप में, एमसीक्यू टाइप में एग्जाम कंडक्ट करवाए जाएंगे, आपको एग्जाम देना है, आपका Practical खत्म होगा। लेकिन ये सिर्फ बीएससी प्रोग्राम के लिए है। Bscg जो प्रोग्राम है उनका Practical as it is conduct करवाया जाएगा। अभी तक Bscg प्रोग्राम को लेकर ऐसा कोई चेंजेस का Announcement नहीं किया गया, अगर किया जाएगा तो आप लोग को बताया जाएगा। और उनके लिए भी मुझे लगता है कि करना चाहिए क्योंकि Bscg प्रोग्राम का भी यही सिचुएशन होगा, खासकर जुलाई 2019 बैच के स्टूडेंट फाइनल ईयर में है लेकिन अभी तक उनका कोई भी Practical नहीं हुआ था और उनको भी इसी तरीका से चौदह दिन पंद्रह दिन लगातार क्लासेस करने होंगे और इतना बहुत मुश्किल होता है क्योंकि सभी स्टूडेंट I mean कुछ जॉब कर रहे होते हैं, काम कर रहे होते हैं, पढ़ाई कर रहे होते हैं, अदर चीज़ की तैयारी करते हैं, ऐसे में Practical का एग्जाम देना मुश्किल होगा, ठीक है। तो उनको करते हैं या नहीं यह भी नहीं पता, लेकिन अभी Bsc Old Syllabus के स्टूडेंट के लिए पैटर्न को चेंज कर दिया गया है और ये Announcement अब ऑफिशियली कर दिया गया और ये सभी रीजनल सेंटर पे वैलिड होगा, तो इसको आप लोग चेकआउट कर लेना। उसके बाद से एक और इंपॉर्टेंट चीज ये भी है कि इससे पहले बीएजी प्रोग्राम के जितने भी स्टूडेंट हैं उनका एक पेपर था BHDG 174, ठीक है, BHDG 174, इस कोर्स को अब बंद कर दिया गया है, ठीक है। जो भी स्टूडेंट ने BHDG 174 पेपर को ऑप्ट किया था उसके जगह पे उनको BPAG 174 ये पेपर का assignment बनाना होगा और ये पेपर का एग्जाम देना होगा, ठीक है ना। तो जितने भी स्टूडेंट बीएजी प्रोग्राम से हैं या बीए ऑनर्स प्रोग्राम से हैं तो उनका थर्ड ईयर में अगर ये पेपर है BHDG 174 तो उसके जगह पे रिप्लेस कर दिया गया है BPAG 174 को, ठीक है। यानी कि BPAG 174 कौन सा है, आ, ये पेपर मैं आपको दिखा दे रहा हूं, सस्टेनेबल डेवलपमेंट, ठीक है, इसको रिप्लेस कर दिया गया है। तो आपका जो जो स्टूडेंट ने ये पेपर लिया था उनको अब BPAG 174 का एग्जाम देना होगा और इसी का assignment सबमिट करना होगा in replace of BHDG 174। इसको ऑफिशियल वेबसाइट पे भी अपडेट कर दिया गया, बाकी अदर रीजनल सेंटर पे भी अपडेट कर दिया जाएगा। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट नोटिफिकेशन था, आप लोग शेयर कर सकते हो बाकी अदर स्टूडेंट को। उसके बाद से जोधपुर रीजनल सेंटर की तरफ से Practical का पोस्टपोनमेंट के लेकर नोटिफिकेशन रिलीज किया गया है कि जोधपुर में अभी कर्फ्यू जारी कर दिया गया, जिसके बाद से जो भी Practical एग्जाम कंडक्ट करवाए जाने वाले थे Bscg स्टूडेंट का, उनका अभी Practical कंडक्ट नहीं करवाया जाएगा और अभी के लिए फिलहाल पोस्टपोन कर दिया गया है। जब कंडक्ट करवाया जाएगा तो आप लोग को बताया जाएगा और इसको लेकर जोधपुर रीजनल सेंटर के ऑफिशियल वेबसाइट पे भी अपडेट किया जाएगा, तो आप लोग को वेबसाइट को हमेशा विजिट करते रहना पड़ेगा। जोधपुर रीजनल सेंटर के स्टूडेंट इस नोटिस को चेकआउट कर लेंगे, लिंक उसका डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है। उसके बाद से बैंगलोर रीजनल सेंटर की तरफ से एमएपीसी प्रोग्राम के स्टूडेंट का Practical का शेड्यूल जारी कर दिया गया। फर्स्ट ईयर में जो आप लोग का MPCL zero Seven practical होता है, वो Practical ऑनलाइन कंडक्ट करवाया जाएगा, जिसको लेकर गूगल मीट का लिंक और जूम का भी लिंक दे दिया गया है। तो जो भी स्टूडेंट बैंगलोर रीजनल सेंटर से बिलोंग करते हैं, एम ए पी सी उनका प्रोग्राम है और M P C L zero zero seven उनका Practical है, तो वो इस शेड्यूल को चेकआउट कर लेंगे। हालांकि फर्स्ट ईयर में जितने भी M A P C programme के स्टूडेंट हैं सबका M P C L zero zero seven practical होता है। उसके बाद से बैंगलोर रीजनल सेंटर की तरफ से ही बीएससी जी प्रोग्राम का Practical का शेड्यूल जारी किया गया है। बीएससी जी का अभी ऑलरेडी बाकी अदर रीजनल सेंटर की तरफ से भी जारी कर दिया गया, तो उम्मीद यही लग रहा है कि ये लोग ऑफलाइन ही लेंगे, लेकिन बीएससी प्रोग्राम के स्टूडेंट का I mean change कर दिया गया उनका पैटर्न, ठीक है ना। तो बैंगलोर रीजनल सेंटर के भी स्टूडेंट इस शेड्यूल को चेकआउट कर लेंगे। दे दिया गया schedule B Z Y C L one three two, B Z Y C L one three four, ये सभी का Practical कब कंडक्ट करवाया जाएगा, I mean classes कब कंडक्ट करवाए जाएंगे, वो शेड्यूल दे दिया गया। उसके बाद से एग्जाम कंडक्ट करवाया जाएगा। उसके बाद से भुवनेश्वर रीजनल सेंटर की तरफ से ऑनलाइन induction Meeting अब कंडक्ट करवाया जाएगा सभी स्टूडेंट का। तो स्टडी सेंटर वाइज यहाँ पे शेड्यूल दे दिया गया है। induction Meeting करना कंपलसरी नहीं होता है, लेकिन कर लोगे तो कोई प्रॉब्लम नहीं होगा। जितने भी न्यू स्टूडेंट हैं जिन्होंने जनवरी 2022 सेशन में एडमिशन लिया है किसी भी प्रोग्राम में, तो वो लोग ये induction Meeting को ज्वाइन कर सकते हैं। induction Meeting में नॉर्मली होता यही है कि आपको यूनिवर्सिटी के बारे में बताया जाता है, स्टडी सेंटर के बारे में बताया जाता है, आपके कोर्स के बारे में बताया जाता है, किस तरीके से आपका शेड्यूल होगा, कब कब क्या क्या करना होगा, कब assignment सबमिट करने होंगे, कब एग्जाम देने होंगे, वो सारा चीज के बारे में बताया जाता है। हालांकि अगर आप अटेंड नहीं करते हो, मेरा वीडियो भी देखते हो तो आपको पता चल जाएगा कि क्या करना है। उसके ऊपर मैंने एक डिटेल में वीडियो बनाया हुआ है जिसमें पूरा चीज मैंने बताया हुआ है कि अगर आप IGNOU में एडमिशन लेते हो तो एडमिशन लेने के बाद से क्या क्या करना होता है और कब कब करना होता है। तो आप लोग चाहें तो अटेंड भी कर सकते हो, गूगल मीट का लिंक के ऊपर क्लिक करोगे, ज्वाइन करोगे तो हो जाएगा, और अगर नहीं करोगे तब भी कोई इशू नहीं होगा, आप वीडियो देख लोगे तब भी समझ में आ जाएगा। उसके बाद से दरभंगा रीजनल सेंटर की तरफ से जो Notice रिलीज किया गया था बीएससी जी और बीएससी ऑनर्स प्रोग्राम के लिए, तो उसमें थोड़ा सा चेंजेस है। पहले तो उन्होंने बीएससी प्रोग्राम और बीएससी जी दोनों के लिए शेड्यूल जारी किया था और पूरा रूल्स एंड रेगुलेशन बताया था, लेकिन अभी जैसा कि आप लोगों को पता है कि IGNOU के मेन वेबसाइट, ऑफिशियल वेबसाइट पे बता दिया गया कि बीएससी प्रोग्राम के स्टूडेंट का I mean Written Mode में एग्जाम कंडक्ट करवाया जाएगा। तो अभी ये जो Notice रिलीज किया गया था उसमें सिर्फ बीएससी जी प्रोग्राम के स्टूडेंट रजिस्टर कर सकते हैं, बीएससी प्रोग्राम के स्टूडेंट को अब रजिस्ट्रेशन करने की जरूरत नहीं है। डायरेक्ट आप लोग को Notice रिलीज किया जाएगा हेडक्वार्टर की तरफ से, उसके बाद से आप लोग Practical दे सकते हो। उसके बाद से रायपुर रीजनल सेंटर की तरफ से एक ग्रीवियंस रिड्रेसल सेशन का Announcement किया गया है कि हर संडे को 4 से 5 बजे के बीच में जो भी स्टूडेंट को कोई भी चीज़ को लेकर डाउट है, चाहे वो assignment हो, चाहे रिजल्ट हो, चाहे assignment के मार्क्स अपडेट नहीं हुए हो, स्टडी मटेरियल का इशू हो या कोई भी इशू हो, तो आप लोग संडे के दिन शाम को 4 बजे से 5 बजे तक एक सेशन कंडक्ट करवाया जाएगा जिसमें स्टूडेंट के क्वेरीज का आंसर दिया जाएगा। तो आप लोग इस गूगल मीट से ज्वाइन होके रायपुर रीजनल सेंटर के स्टूडेंट अपना कोई भी क्वेरीज है वो पूछ सकते हो। इसी को लेकर रायपुर रीजनल सेंटर की तरफ से ये Notice रिलीज किया गया। और अंत में Trivandrum रीजनल सेंटर की तरफ से एक लिस्ट जारी किया गया है स्टूडेंट के स्टडी मटेरियल का, यानी कि जो भी स्टूडेंट को स्टडी मटेरियल भेजा गया था और वो स्टडी मटेरियल उन तक नहीं पहुंच पाया, वो रिटर्न रीजनल सेंटर के पास पहुंच गया है। तो उनको बताया गया है कि आप लोग अपने रीजनल सेंटर यानी कि Trivandrum रीजनल सेंटर के अगर स्टूडेंट हो तो आप 20 मई के बाद आ, किसी भी I mean बीस मई के बाद कोई भी वर्किंग डे में वर्किंग टाइम पे आप लोग आ सकते हो, रीजनल सेंटर विजिट कर सकते हो और अपना अपना स्टडी मटेरियल कलेक्ट कर सकते हो। तो जो भी स्टूडेंट Trivandrum रीजनल सेंटर से बिलोंग करते हैं इस लिस्ट में अपना नाम चेक कर लेंगे। अगर आपका नाम होगा, आपको स्टडी मटेरियल नहीं पहुंचा होगा तो आप लोग जाके स्टडी मटेरियल कलेक्ट कर सकते हैं। स्टडी मटेरियल कलेक्ट करने के लिए आपके पास IGNOU का I card होना कंपल्सरी है, ठीक है ना। समझ में आ गया आप लोग को। सबसे इंपॉर्टेंट चीज यही था कि बीएससी प्रोग्राम के स्टूडेंट का जो पैटर्न चेंज कर दिया गया है ये बहुत इंपॉर्टेंट था, तो इसको अपने फ्रेंड के साथ शेयर कर देना, हालांकि उनको पता चल ही जाएगा, IGNOU के मेन वेबसाइट पे अपडेट कर दिया गया है। बाकी अदर नोटिफिकेशन भी जरूरी थी जिसके बारे में मैंने आप लोग को डिटेल में सभी इन्फॉर्मेशन दिया। मुझे उम्मीद है कि आप लोग को ये सभी इन्फॉर्मेशन यूजफुल लगा होगा, इसलिए वीडियो को लाइक जरूर कर दे, सभी फ्रेंड के साथ शेयर किया ताकि उनको भी सभी इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन मिल पाए। किसी भी तरह के डाउट के लिए आप लोग नीचे कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं या मुझे डायरेक्टली कॉल करके भी अपना डाउट क्लियर कर सकते हैं। सभी सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पर मैं अवेलेबल हूँ, सभी का लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, वहां पर भी आप लोग मुझे फॉलो कर सकते हो। अगर आप AH Helpline चैनल पे फर्स्ट टाइम आए हैं तो मेक श्योर आप लोग पहली फुर्सत में चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर ले। Thank you so much for watching this video. Have an awesome day. Thank you so much.